जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका के बीच में होने वाले World cup के अगले मैच की। दोस्तों ये मैच दो हारी हुई टीमों के बीच में खेला जाएगा। एक टीम दसवें नंबर पर है और आप जान के हैरान रहेंगे कि पांच World cup टाइटल्स जीतने वाली टीम और एक फाइनल खेलने वाली टीम आज मतलब अर्श से फर्श पर आ चुकी है। दोस्तों मैं ये कहना चाहूँगा श्रीलंका की भी इतनी ख़राब हालत मैंने कभी नहीं देखी, वो भी तब जब ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। मतलब इतना अच्छा प्रदर्शन करने के बाद भी ये लोग हार रहे हैं only because of its bowling. ये अपनी बॉलिंग की वजह से हार रहे हैं दोस्तों, और अपनी बॉलिंग की वजह से ही ये World cup में अब तक जीत हासिल नहीं कर पाए। वरना जो फॉर्म और जो रेड हॉट फॉर्म कुशल मेंडिस का चल रहा है, इस टीम का हारना नहीं बनता, क्योंकि चार सौ अट्ठाईस खाने के बाद भी ये टीम अच्छा खासा फाइट बैक कर रही है। आगे देखते हैं दोस्तों, ये मेरी टीम्स जो लोग फॉलो करते हैं उनके कमेंट्स हैं। इस बंदे का थर्ड रैंक आया अठारह सौ बंदों में, ठीक है, और आप समझ सकते होंगे इसने कितनी अच्छी रकम जीती होगी। इसका रीज़न पता क्या है, ये बंदा मेरी वीडियो पूरी देखता है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करता। और यही बात मैं आपको बोल रहा हूँ, अगर आपको भी कुछ बड़ा जीतना है तो वीडियो आपको पूरी देखनी पड़ेगी, कुछ भी आपको स्किप नहीं करना, ठीक है। ज़बरदस्त वीडियो, नाइस वीडियो सर, मैं सत्तर हज़ार विन कर गया, नॉलेजेबल वीडियो, डीप एनालिसिस, क्या बात है, दो लाख जीत गया। आ, वो अमेजिंग क्या वीडियो बनाया, हैट्स ऑफ टू, मतलब कमेंट्स बहुत ज़्यादा है। और अगर आपको मेरी ही टीम खेलनी है और ग्रैंड लीग की थर्टी टीम्स चाहिए ना, तो वो आपको मिलती है दोस्तों मेरे टेलीग्राम चैनल पे। यानी कि यदि आपको हेड टू हेड की प्राइम टीम और ग्रैंड लीग की तीस टीमें चाहिए तो आपको मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। लाइक आप भूल मत जाना, लाइक तो कर देना। ये देखिए दोस्तों, Batball11 सब्सक्राइब कर लिया कि नहीं कर लिया मुझे? दोस्तों थोड़ा दिमाग लगाइए, यदि आप ग्रैंड लीग के शौकीन हैं तो बैट बॉल पे खेलिए, माई मास्टर पे ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे डिस्काउंट नहीं है। यहाँ पे आपको तीस की तीस टीम, एक बार इसके जूम करते हैं, यहाँ पे आपको तीस की तीस टीमों में डिस्काउंट मिलेगा छः रुपये, यानी कि दस टीमें लगाने पे साठ रुपये आपके बच जाएंगे ग्रैंड लीग में, ठीक है। वहीं अगर आप फ्री गिव अवे खेलने के शौकीन हैं, यानी आपने एक भी रुपया नहीं लगाना, तो बैट बॉल पे है दस हज़ार का, जबकि माई मास्टर इलेवन पे है पचास हज़ार का। तो यदि आप लोग फ्री गिव अवे खेलने के शौकीन हैं तो माई मास्टर पे खेलिए। यदि आप लोग मतलब ग्रैंड लीग के शौकीन हैं तो माई मास्टर की जगह आप लोग अपना ये बैक कहाँ से होगा, ये रहा, तो आप खेलिए दोस्तों बैट बॉल पे, थोड़ा दिमाग लगाइए, ठीक है। दोनों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं हालांकि बैट बॉल पे खेलता हूँ ग्रैंड लीग, क्योंकि मुझे ग्रैंड लीग पसंद है, तभी मैं ग्रैंड लीग की टीम्स भी आपको देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, अटल बिहारी वाजपेयी, दोस्तों श्री अटल बिहारी वाजपेयी क्रिकेट स्टेडियम है, इकाना का है, लखनऊ में ये स्टेडियम है, काफ़ी अच्छा स्टेडियम है। थोड़ा सा विवादों में ये भी रहा है।
एवरेज स्कोर है यहाँ पे दोस्तों 248। साउथ अफ्रीका का 311 रन का टोटल है यहाँ पे, जबकि ऑस्ट्रेलिया जैसी वर्ल्ड चैंपियन टीम, धुरंधर टीम 177 रन पे ढेर हो गई थी। तो स्पिनर्स को हेल्प करता है बिकॉज रवि बिश्नोई ने यहाँ पे अपना कारनामा दिखाया है, कृणाल पांड्या ने दिखाया, बड़े बड़े स्पिनर्स ने यहाँ पे आके कहर बरसाए हैं। तो बैटिंग के लिए अच्छा है और स्पिनर्स के लिए ग्राउंड अच्छा है। ये कोई स्टार्ट ज़्यादा फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे जो 12 अक्टूबर को मैच हुआ था, दोनों हाई स्कोर स्कोर और लो स्कोर इसी मैच में बने थे दोस्तों। इस मैच में ना तो मतलब आप लगाइए ये मैच लगभग 250 के आसपास या उससे भी कम स्कोर बनना था अगर ऑस्ट्रेलिया 4-5 कैचेस ना छोड़ता। कुछ तो एक तरीके से लड्डू कैच थे जो छोड़े गए, जो बिल्कुल ही गलत थे, है ना। देखिए ना, मिचेल स्टार्क 2 विकेट, साथ में एक आधी कैच भी छोड़ी है इन्होंने। ग्लेन मैक्सवेल स्पिनर 2 विकेट, है ना। अब जैम्पा क्या करेंगे जब आप कैचेस छोड़ेंगे, उनकी धुलाई ही होगी केवल। शुरू शुरू में चले लेकिन इनका भी कैच छूटा था। यहाँ पे बात करें तो कोई भी नहीं चला, क्यों? क्योंकि इन्होंने वो गलती नहीं की। तबरेज स्पिनर को विकेट, महाराज को विकेट, बाकी पेसर्स है जिन्होंने शुरू में ही सूत्रधार रख दिया था कि हम तो नहीं छोड़ने वाले। ये देखिए, Ekana cricket stadium is known for its favourable conditions for bowlers, specially spinners के लिए अच्छी है ये pitch. This pitch is known for its slowness, slow wicket होती है, which makes it difficult for the batters to get going and hit the ball through the line. Batsmen के लिए डिफिकल्ट होता है, एक्सेप्ट साउथ अफ्रीका, वो बहुत अच्छी टीम है। Additionally as a match progress the slow nature of the pitch can also benefit to pacers, है ना। एक बात आपको पता लग रही है, ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे एक मैच खेल चुका है तो वो थोड़ा सा बेटर ज़रूर फील करेगा, लेकिन तब जब वो जीतता होगा। हारा बहुत बुरी तरीके से। एक तो होता है हारना, एक होता है शर्मनाक तरीके से हारना। अब आप समझ सकते होंगे ऑस्ट्रेलिया किस तरीके से हारा, है ना। तो ये देखिए पिच का फोटो आपके लिए लेके आए हैं। इस भाई साहब का मुझे नाम नहीं पता, अगर आपको पता होगा तो बता देना। मैंने देखा ज़रूर है टॉस के टाइम पे, अब मेरे माइंड में नहीं है, ठीक है। कोई देख लो आप, आप में से किसी ना किसी सब्सक्राइबर का नाम ज़रूर पता होगा। तो ये काफ़ी अच्छा ग्राउंड है दोस्तों, बारिश का कोई चांस नहीं है, हल्की फुल्की ड्रिजलिंग आ सकती है, लेकिन ओवरऑल कोई बाधा नहीं बनेगा, मैच पूरा होगा, है ना। पिच पे हरी घास दिख रही है, लेकिन फिर भी स्पिनर्स के लिए फ़ायदेमंद रहेगा विकेट। आपस में श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया का आपस में 103 बार आमना सामना हुआ है, जिसमें कोई कंपटीशन ही नहीं है। एक का 6 पहले और 3 बाद में, एक का 3 पहले और 6 बाद में है, है ना। लेकिन अक्षर दोनों के पास दोनों है, आपस में फ़र्क बहुत ज़्यादा है, है ना। तो खैर चलता रहेगा। ये देखिए यहाँ पे ज़्यादा फ़र्क नहीं है। 2019 के बाद ऑस्ट्रेलिया 6 बार जीता है 10 में से, जबकि 4 बार श्रीलंका ने भी बाजी मारी है, जो लगभग बराबर।
ऑस्ट्रेलिया बैक टू, अरे यार हमारा कंप्यूटर ऑपरेटर जले पे नमक छिड़क रहा है। बैक टू बैक, अरे ये भी तो हारे हैं बैक टू बैक, इनका भी तो लिखना था। <laughs> लेकिन वही है ना, जब बड़ी टीम होती है फिर उनका ही नाम पहले आता है, तो इनके ऊपर ही उंगलियां उठेंगी कि आप इतनी धाकड़ टीम के बावजूद भी क्यों हार रहे हो, है ना। इनकी बॉलिंग ज़्यादा अच्छी नहीं है, क्यों? क्योंकि इनके पास चमीरा और हसरंगा नहीं है अभी, इनके पास तो सारे स्टार्स मौजूद है, फिर ये क्यों नहीं कुछ कर पा रहे, है ना। इनके तो बहाना मिल जाएगा, हमारी टीम भी छोटी है और हम कोई ज़्यादा जीते भी नहीं है, तो हमारा तो हारना बनता है, हम हार भी सकते हैं, तो कोई उंगली नहीं उठाएगा। जैसे अगर आज अफगानिस्तान हार जाता तो कोई नहीं पूछता, लेकिन ऑस्ट्रेलिया हार गया तो सब पूछेंगे, राइट? वही बात है। ओ सॉरी, इंग्लैंड हारा है ना। बैक टू बैक मैचेस हैं दोस्तों, दो हार चुके हैं। कमिंस इस टीम को लीड करना है, ये भी स्पेशल लिख रहा है कि स्टीव स्मिथ होने चाहिए, लेकिन कमिंस की वजह से हार रहे हैं, क्या बात है। ट्रेविस हेड अभी स्क्वाड का हिस्सा ज़रूर है, लेकिन वो इंजरी से मतलब कि जूझ रहे हैं। होए होए, ये बड़ी न्यूज़ है यार, शनाका भी नहीं खेलेंगे। <coughs> कुशल मेंडिस लीड कर रहे हैं टीम को, ये बहुत बड़ी न्यूज़ है दोस्तों। कुशल मेंडिस जो डिजर्विंग करते थे वो टीम को लीड कर रहे हैं। और शनाका को रिप्लेस किया है एक बॉलिंग ऑलराउंडर ने, बैटिंग ऑलराउंडर को रिप्लेस किया है दोस्तों। चमिका करुणारत्ने एक पेसर हैं, लहिरू कुमारा अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन World cup का हिस्सा ज़रूर है। तो बात करते हैं दोस्तों प्रोबेबल Playing 11 की, हालांकि पॉसिबल नहीं है, कंफर्म्ड ही है। मतलब यार मुझे समझ ही नहीं आया, ऑस्ट्रेलिया भारतीय कंडीशंस में खेलने आ रही हैं और केवल एक स्पिनर के साथ आ रहे हैं, मतलब क्या सोच के आ रहे हो आप लोग? ग्लेन मैक्सवेल को प्रॉपर स्पिनर मानते हो आप? यार जैम्पा अच्छे है, लेकिन आपके एस्टन एगार कहाँ पे है, आपके वो टी सांघा कहाँ पे है, कहाँ पे है ये बंदे यार? और बहुत नाम है यार, वर्ल्ड चैंपियन टीम है, इनके पास स्पिनर्स की कमी तो नहीं हो सकती, मेरे माइंड में नहीं, काफ़ी स्पिनर्स होंगे। डार्सी भी अच्छी स्पिन करते हैं, उनको ले आते हैं, हालांकि वो फॉर्म भारत में आके उनका बिगड़ जाता है। डेविड वार्नर अकेला चना जो कुछ ना कुछ तो कर रहा है। मिचेल मार्श, स्टीव स्मिथ में अब वो आग दिख रही है जो एक कप्तान में होनी चाहिए, मतलब विराट कोहली के जैसी लुक इनकी है दोस्तों, आग है जो विराट कोहली में दिखती है वो इस बंदे में है दोस्तों। स्टीवन स्मिथ के बाद मार्नस लबुशेन, स्टीवन स्मिथ की ही copy. Glenn Maxwell, Josh Inglis, ये थोड़ी सी एनर्जी लेके आए हैं टीम में, हालांकि आप कुछ नहीं कर रहे अभी। मार्कस स्टोइनिस, पैट कमिंस बिल्कुल डाउन टू अर्थ बंदे, लेकिन परफॉर्मेंस भी अभी उसी लिहाज की ही है। मिचेल स्टार्क कोई धार नहीं नज़र आ रही इनकी, हालांकि रोब होता है ना जो उनका, वो नज़र नहीं आ रहा अभी। जॉर्ज हेजलवुड देखो विकेट ले रहे हैं लेकिन रोब इनका भी नज़र नहीं आ रहा। एडम जैम्पा का कुछ भी नहीं दिख रहा दोस्तों। बात करते हैं डेविड वार्नर की, हालांकि पिछले मैच में तो बंदा ये भी नहीं चला, लेकिन फिर भी ओवरऑल रिकॉर्ड इनका बहुत अच्छा है।
अब ये देखिए ना, इकतालीस रन, छप्पन रन, तिरपन रन, बावन रन, क्या बात है। इनका फॉर्म ख़राब है, बहुत ज़्यादा ख़राब है। स्टीव स्मिथ का फॉर्म बहुत अच्छा है दोस्तों। पिछले मैच में गलत टेक्नोलॉजिकल इशू की वजह से ये आउट हुए, वरना आउट नहीं थे ये। मार्नस लमूछाने, एक और बंदा गलत डिसीजन पे आउट हुआ था, मैं भूल गया वो कौन था, स्टोइनिस थे शायद वो तो। हाँ, छियालीस, सत्ताईस, बहत्तर, सत्ताईस, थर्टी नाइन। ठीक है यार, फॉर्म मार्नस लाबुशाने की फॉर्म बढ़िया है। ग्लैनी मैक्सवेल दोस्तों, तो ग्लैनी मैक्सवेल 11 मैच में 40 की औसत से रन बनाता है श्रीलंका को, धोता ज़रूर है। फॉर्म इसका भी ख़राब है लेकिन फिर भी लिया जाएगा। क्यों? बॉलिंग दोस्तों, तो दो विकेट लेके गया और ये मतलब ग्राउंड स्पिनर्स का है। पिछले मैच में बंदा दो विकेट लेके गया इस ग्राउंड पे। इंग्लिश, वैसे तो इंग्लिश बहुत अच्छी बोलते हैं लेकिन परफॉर्मेंस उतनी अच्छी कर दे तो बात अलग है। मार्कस स्टोइनिस एक गलत डिसीजन का शिकार हुए पिछले मैच में। पैट कमिंस एक आधी विकेट ही लेके जाएगा, क्योंकि जिस टीम में आप लगाइए स्टार्क और हेजलवुड जैसे स्टार होंगे उस टीम में इसको नहीं लिया जाएगा। देखिए ना, स्टार्क और हेजलवुड अवेलेबल हैं। जैम्पा, जैम्पा इंपॉर्टेंट है कि नहीं? अब आप कहेंगे स्पिन विकेट पे जैम्पा को नहीं ले रहे, अरे यार मैं क्या करूं, कुछ कर ही नहीं रहा यार बंदा। स्टार्टिंग की ओवर्स कौन करेगा? मिचेल स्टार्क, जॉश हेजलवुड और पैट कमिंस। स्टोइनिस नहीं करेंगे, लिखा जरूर है लेकिन वो करेंगे नहीं। मिडिल ओवर्स कौन करेगा? ग्लेन मैक्सवेल, जैम्पा और स्टोइनिस। तो स्टोइनिस और मैक्सवेल इंपॉर्टेंट है, जैम्पा क्या बोलूं अब मैं। डेथ बॉलर्स स्टोइनिस यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, बाकी तो सेम है। प्लेयर बैटल आपको देखना चाहिए। धनंजय डिसिल्वा ने चार बार आउट किया इस बंदे को, और वार्नर वो बंदा है, हर टीम चाहती है कि ये बंदा शुरू में निपट जाए वरना तंग बहुत करता है, है ना। वेला लागे दोस्तों, ये भी आपको देखना चाहिए। पंद्रह रन बना पाए हैं छब्बीस गेंदों में, दो बार शिकार हुए हैं वेला लागे का। स्टीवन स्मिथ को भी एक बार आउट किया। चमिका करुणा रत्ने ने तो तंग भी बहुत किया है, सत्ताईस बॉलों में केवल ग्यारह रन बनाए हैं उनको, है ना। थिक्शना ने इंग्लिश को जीरो पे आउट किया है, बाकी नॉर्मल है। यहाँ पे प्लेइंग इलेवन दोस्तों, श्रीलंका की प्लेइंग इलेवन, पथुम निसंका और कुशल परेरा। कुशल परेरा बिल्कुल ही आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, कुशल मेंडिस बिल्कुल ही इनफॉर्म चल रहे हैं, सदीरा इनफॉर्म है, असलंका इनफॉर्म है। इन तीनों के स्तंभ में इस टीम की बैटिंग खड़ी है। धनंजय डिसिल्वा, चमिका करुणा रत्ने, दुनिथ वेलालागे, मतलब एंडली जो इनकी एशिया के परफॉर्मेंस ही ना जगह बन गई इनकी World cup में। तीक्ष्णा पथिराना और मधुशंका। मधुशंका इन सब में से सबसे अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, लेकिन इस ग्राउंड पे तीक्ष्णा भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। आगे बात करते हैं और निसंका ने पांच मैचों में दो दो सौ बाईस रन बनाया ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, काफ़ी तगड़ा रिकॉर्ड है। रिसेंट फॉर्म भी पिछले मैच में इक्यावन की पारी आई है, तो हो सकता है फॉर्म आप लगा सकते हो कि हो सकता है सुधर गई हो, है ना। परेरा साहब की फॉर्म बिल्कुल ख़राब है, जीरो सात जीरो, कोई लेगा भी नहीं इनको टीम में, मैं एक जीएल टीम में कैप्टन बनाऊंगा इनको। मेंडिस साहब का फॉर्म सातवें आसमान पे है और होना भी चाहिए। और अरे शक्ल लगभग सेम ही है दोनों की। सदीरा 108 48, दो अच्छी इनिंग्स है। चेरिथ असलंका एक अच्छी इनिंग्स है, दो अच्छी इनिंग्स है, इनके अलावा कुछ नहीं है। डसल्वा, डसिल्वा की फॉर्म ख़राब है। चमिका की फॉर्म भी ख़राब है। वेला लागे, वेला लागे की भी ख़राब है, वो एक मैच छोड़ दीजिए ना तो कुछ ही नहीं है दोस्तों। तीक्षणा एक विकेट का प्लेयर है, दो विकेट या एक विकेट बंदा ज़रूर लेके जाएगा, तो इसे टीम में ज़रूर रखिए। पथिराना, इसकी फॉर्म ख़राब है। मधुशंका की फॉर्म अच्छी है, दो मैच दोनों में दो दो विकेट है। स्टार्टिंग के ओवर्स करेंगे मधुशंका और पथिराना, तीक्ष्णा भी करते हैं दोस्तों। मिडिल ओवर्स करेंगे तीक्ष्णा, डसल्वा, वेला लागे। डेथ करेंगे पथिराना, करुणा रत्न स्पेशलिस्ट है डेथ बॉलिंग में, और मधुशंका। आ, मिचेल मार्श ने एक बार आउट किया लेकिन वो ज़्यादा बॉलिंग नहीं कर रहे। हेजलवुड देखेंगे रिकॉर्ड, मिचेल, ओए होए होए ये देखने वाला है। परेरा को स्टार्क ने चौवालीस लगभग सात ओवर में तीन बार आउट किया, ये रिकॉर्ड देखने वाला है। यहाँ पे तो नॉर्मल है, सब नॉर्मल है, यहाँ भी नॉर्मल, एक एक बार तो बनता है ना। Prime players David Warner, Steven Smith, Mitchell Marsh का नाम तक नहीं है यहाँ पे। Marnus Labuschagne, Marcus Stoinis, Glenn Maxwell और बाकी इनके बॉलर लगभग सभी बॉलर है, क्योंकि एक टीम का कोलैप्स हो सकता है। श्रीलंका, परेरा का नाम तक नहीं है, लेकिन एक रिस्की टीम में मैं कैप्टन बनाऊंगा उसे। निसंका, मेंडिस, सदीरा, असलंका, धनंजय डसल्वा, वेलालागे, तीक्षणा, पथिराना और मधुशंका। टीम देखिए दोस्तों, अगर पहले ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग आती है तो मैक्सवेल की बॉलिंग अच्छी होगी, सब जानते हैं। दो विकेट उनकी पक्की है और बैटिंग भी पक्का है, क्योंकि सामने वाली टीम में मधुशंका है। तो दोनों पेसर मैंने ले लिए हैं जो डेथ बॉलिंग करेंगे। देखो ना, दोनों स्पिनर भी ले लिए क्योंकि स्पिन का ग्राउंड है, तो दोनों पेसर ले लिए क्योंकि डेथ बॉलिंग और ओपनिंग बॉलिंग करेंगे, है ना। बाकी इनके मैंने दो पेसर और जैम्पा मैंने यहाँ पे नहीं लिए, जैम्पा मैंने यहाँ पर भी नहीं लिए, क्यों? फॉर्म नहीं है उनका। बैटिंग मैंने इनके दोस्तों तीनों इनफॉर्म प्लेयर लिए हैं, लेकिन एक रिस्क लिया है, लामूशाने की जगह पे मैंने मार्श को लिया है और सेकंड इनिंग्स में भी मार्श को मैंने वीसी बनाया। थोड़ा सा ज़्यादा उम्मीद है मुझे मार्श से। तो चलिए दोस्तों, ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको मिलेगी मेरे कहाँ पे, अरे टेलीग्राम चैनल पे टेलीग्राम ज्वाइन करिए, आपको Udcra की टीम चाहिए दोस्तों, टेलीग्राम ज्वाइन करिए। धन्यवाद।